Cloud formations मतलब बादलों की रचना जितनी खूबसूरत है वो उतनी रहस्यमय भी है। बहुत बार तो हम ये सोच में गिर जाते हैं कि आखिरकार इनकी रचना हुई तो हुई कैसे होगी। और इस video में हम आपके सामने पेश कर रहे हैं अब तक के 10 सबसे amazing और रहस्यमय cloud formations, जिन्हें देखने के बाद आप सिर्फ आसमान में ही देखते रहोगे। नंबर 10, केल्विन हेल्महोल्ट्ज। इन लहरों जैसे दिखने वाले बादलों को फिजिसिस्ट लॉर्ड केल्विन और हरमन होल्स के नाम पर रखा गया है। ये क्लाउड फॉर्मेशन देखने में बहुत ही ज्यादा इंस्पायरिंग है। इन्हें ज्यादातर ज्यादा हवा वाले दिनों में देखा जाता है। ये बादल तब बनते हैं जब तो हवाओं की स्ट्रीम अलग-अलग रफ्तार से मूव होती है, पर यहाँ ऊपर से हवा की लेयर की रफ्तार नीचे के हवा के लेयर के रफ्तार से ज्यादा तेज चाहिए। ऊपर के लेयर की हवा की रफ्तार बादलों को घुमाती है, जिससे ऐसे रोलिंग क्लाउड फॉर्मेशन बनते हैं। नीचे से देखने वाले लोगों के लिए ये काफी इंस्पायरिंग और खूबसूरत नजारा होगा, पर एयरक्राफ्ट पायलट के लिए ये बादल काफी परेशानियां खड़ी कर देते हैं, क्योंकि हवा के अलग-अलग रफ्तार वाले स्ट्रीम की वजह से वहाँ टर्बुलेंस क्रिएट होता है। हमारे पास इस क्लाउड फॉर्मेशन के बारे में कुछ फन फैक्ट्स भी है जिन्हें आप जरूर जानना चाहोगे। केल्विन हेल्महोल्ट्ज क्लाउड सिर्फ पृथ्वी के वातावरण तक ही सीमित नहीं है। साइंटिस्ट के हिसाब से ये बादल दूसरे ग्रहों पर भी बनते हैं, जैसे कि शनि। और केल्विन हेल्महोल्ट्ज बादलों को वैन गॉग के मशहूर मास्टरपीस द स्टेरी नाइट में भी दिखाया गया है। बहुत सारे लोगों का मानना ये था कि वैन गॉग के लिए ये क्लाउड फॉर्मेशन प्रेरणा थी। इनके लिए इन्हें गलत भी नहीं समझा जा सकता, क्योंकि ये है ही इतने देखने में शानदार और खूबसूरत। नंबर 9, मैकरल स्काई। इस तरह से काफी अच्छे से अरेंज किए बादल आपको बहुत कम ही दिखाई देंगे। मैकरल क्लाउड्स को शिप क्लाउड्स भी कहा जाता है और ये दिखने में मैकरल फिश के झुंड की तरह दिखते हैं। ये बादल खुले आसमान में बहुत खूबसूरत दिखते हैं। इनमें छोटी सी गैप रहती है जहां से नीला आसमान साफ दिखाई देता है, जिससे नज़ारे और भी ज्यादा शानदार दिखते हैं। ये क्लाउड फॉर्मेशन तब बनते हैं जब एटमॉस्फेयर की इंटेंसिटी की वजह से एट्रोस्ट्रेटस क्लाउड एट्रोक्यूमुलस क्लाउड में बदल जाते हैं, जिस वजह से बादलों के फॉर्मेशन भिड़कर उनसे लेयर बन जाते हैं। लेकिन एटमॉस्फेरिक इंटेंसिटी दूसरे घटनाओं को भी अंजाम देती है, जैसे कि मैकरल स्काई का दिखना मतलब आने वाले थंडरस्टॉर्म मतलब आंधी तूफान की तरफ इशारा करते हैं। इसलिए समुद्र में ट्रैवल करने वाले लोग क्लाउड फॉर्मेशन की मदद से भी मौसम का अनुमान लगाते हैं। अच्छी बात यह है कि इस बादलों के बनने के 6 से 8 घंटे बाद आंधी तूफान का मतलब थंडरस्टॉर्म आता है। इतना सारा समय तैयारी करके भागने के लिए काफी है। नंबर 8, फॉल्स ट्रैक होल्स। ये देखने में काफी रहस्यमयी और डरावने लगते हैं, पर आपको फॉल्स ट्रैक फॉर्मेशन से डरने की जरूरत नहीं है। पिछले क्लाउड फॉर्मेशन जैसे ही ये फॉर्मेशन आंधी तूफान का संकेत नहीं देते हैं, क्योंकि ये किसी एटमॉस्फेरिक इंस्टेबिलिटी की वजह से नहीं बनते हैं। फॉल्स ट्रैक होल्स हवा में रहने वाले ठंडे पानी की वजह से बनते हैं। ये पानी पूरी तरह से फ्रीज नहीं होता, पर अगर आपको हवा में किसी तरह का डिस्टर्बेंस होता है, जैसे कि प्लेन की वजह से, तो वहाँ की पानी की बूंदें जल्दी से फ्रीज हो जाती है और वहाँ बादलों से आइस क्रिस्टल बनने लगते हैं। और जब ये नीचे गिरते हैं तो फ्रिक्शन की वजह से ये पिघल कर गायब हो जाते हैं। इस पूरे प्रोसेस की वजह से बादलों के बीच होल बन जाता है फॉल्स क्लाउड अल्ट्रोस्ट्रेटस या फिर अल्ट्रोक्यूमुलस क्लाउड होने पर ही बनते हैं, क्योंकि ये कम हाइट पर रहने वाले बादल प्लेन की वजह से बड़े आसानी से डिस्टर्ब हो जाते हैं। इस क्लाउड फॉर्मेशन का अपीयरेंस लोगों के दिमाग में एलियन शिप जैसे चीजों की कल्पना को भर देता है। सो अगर अगले बार आपको कभी फॉल्स क्लाउड फॉर्मेशन दिखाई देते हैं तो आपको सिर्फ नज़ारे का मजा लेना है, यूएफओ या फिर एलियन के हमले की चिंता करने की जरूरत नहीं है आपको। नंबर सात, क्यूमुलस निम्बस क्लाउड। इन बादलों को एक शब्द में बताना हो तो विशाल का यह शब्द काफी हो जाएगा। क्यूमुलस क्लाउड ये सारे प्रकार के क्लाउड फॉर्मेशन में सबसे भारी माना जाता है। इनकी साइज किसी भी क्लाउड फॉर्मेशन से काफी बड़ी रहती है और इस क्लाउड फॉर्मेशन के कई प्रकार है, लेकिन उनमें सबसे कॉमन एनविल क्लाउड और सुपरसेल क्लाउड है। ये दोनों भी बहुत बड़े थंडरस्टॉर्म और यहाँ तक कि हेल स्टॉर्म की तरफ इशारा करते हैं। एनविल क्लाउड जैसे कि इनका नाम दर्शाता है, ये बादल एनविल के शेप जैसे दिखते हैं। ये एनविल क्लाउड फॉर्मेशन तब बनते हैं जब जब क्यूमुलस क्लाउड से बहती हुई हवा ऊपर की तरफ जाती है। इन्हें हम अपड्राफ्ट भी कहते हैं। जब ये अपड्राफ्ट वातावरण में बहुत ऊंचाई पर एक लेवल पर पहुंच जाते हैं, जिसे मेटेरोलॉजिस्ट इक्विलिब्रियम की लेवल भी कहते हैं, तब ये बादल समान रूप में फैलते हैं, इसलिए बादल एनविल जैसे दिखते हैं। पर supercell cumulus nimbus cloud formation किसी बड़े साइक्लोन जैसे दिखाई देते हैं। ये cloud formation anvil cloud formation जैसे ही बनते हैं, बस वहाँ एक और चीज लगी है जहाँ लगातार रोटेट होने वाले अपड्राफ्ट की जरूरत होती है। इसे हम मीसो क्लाउड भी कहते हैं। ये मीसो क्लाउड सुपरसेल क्लाउड के आकार के लिए जिम्मेदार होते हैं। सुपरसेल क्लाउड को देखने के बाद वो किसी मॉन्स्टर की तरफ दिखाई देते हैं जो उसे बीच में आए किसी भी चीज को तबाह कर देंगे। एनविल क्लाउड उतने खतरनाक नहीं है, पर सुपरसेल क्लाउड उनकी साइज की तरह काफी खतरनाक रहते हैं। जब जब सुपरसेल क्लाउड फॉर्मेशन बनते हैं तब तब हेल स्टॉर्म, थंडरस्टॉर्म और टोर्नाडो जैसी घटनाएं होती है। सो अगर आपने कभी एक क्लाउड फॉर्मेशन देखे तो आप यू टर्न मार के आशा ही कर सकते हैं कि वो आप तक ना पहुंच पाए। नंबर छह, एस्पिरेटस क्लाउड। ये बादल दिखने में काफी अशुभ लगते हैं और साथ में इनका रूप समुद्र के लहरों से काफी मेल खाता है। यहाँ तक कि इनकी हलचल भी आपको समुद्र के लहरों की याद दिलाएगी। इस फॉर्मेशन को सबसे पहले 2009 में खोजा गया था और नोट किया गया था। इंटरनेशनल क्लाउड एटलस ने इस फॉर्मेशन को पोएटिक क्लाउड फॉर्मेशन भी कहा है। इन्हें देखकर ऐसा लगता है कि किसी आर्टिस्ट ने आसमान को अपना पेंटिंग बोर्ड ही बना लिया है और समुद्र की सुंदर लहरों को आसमान में पेंट किया गया है। आप किसी एस्पिरेंट क्लाउड की तरफ देखिए और बताइए कि क्या ये बादल आर्टिस्टिक नहीं लगते? ये बादल भी एस्पिरेंट क्लाउड का ही एक प्रकार है। इन्हें जाकुस कोट्सु कहते हैं और इनका ये नाम एक मशहूर फ्रेंच एक्सप्लोरर के नाम पर रखा गया है। एस्पिरिटस क्लाउड तब बनते हैं जब हवा ऊपर जाती है और बादल हवा की मदद से ऊपर आगे बढ़ते हैं, लेकिन इन्हें ग्रेविटी नीचे खींच रही है, जिससे बादलों में लहरों जैसी मूवमेंट बनती है। इन्हें देखकर भले ही आपको तूफान की संभावना लग रही होगी, पर यह जल्दी गायब होने के लिए और आसमान से ब्रेक होने के लिए काफी फेमस है। अगर आपको ये फॉर्मेशन दिख जाते हैं तो आप खुद को लकी मान सकते हैं, क्योंकि ये शॉकिंग और amazing सीन सिर्फ दुनिया के कुछ जगहों पर ही देखने को मिल सकते हैं।
नंबर पाँच, पोलर स्ट्रेटोस्फीयर। इन पोलर स्ट्रेटोस्फीयर क्लाउड को देखने पर आपको नॉर्थ पोल के ऑरोराज बोरियालिस की याद आई होगी। वेल, आपको इतनी सरप्राइज होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इन बादलों को मदर ऑफ पर्ल क्लाउड भी कहा जाता है, जो नॉर्थ पोल के अरोरा से काफी मेल खाते हैं। ये बादल सिर्फ कुछ स्पेसिफिक कंडीशन में बनते हैं। पहली कंडीशन तो ये है कि आसमान में माइनस एटी थ्री डिग्री सेल्सियस से कम चाहिए, और दूसरी कंडीशन ये है इन बादलों में एक साइज के आइस क्रिस्टल ही बनने चाहिए ताकि वो इस कलरफुल लाइट को रिफ्लेक्ट कर सके। इन बादलों को बनने के लिए बहुत कम टेम्परेचर लगता है, इसलिए नॉर्थ पोल या फिर साउथ पोल में ही दिखाई देते हैं। भले ये बादल काफी शानदार है, पर यह बहुत नुकसान पहुंचाने वाले भी है, क्योंकि polar stratosphere cloud ozone layer के होल में बनते हैं। ये बादल आसमान में मौजूद क्लोरीन को खतरनाक गैसेस में बदलता है और साथ में नाइट्रोजन कंपाउंड्स को भी निकालता है, जो जनरली घातक गैसेस की इफेक्ट को कम करता है। दुर्भाग्यवश मेट्रोलॉजिस्ट अब तक इस घटना के प्रति कोई हल नहीं निकाल पाया है। फिलहाल के लिए वो सिर्फ इन्हें स्टडी करके इस परेशानी का हल निकालने की कोशिश कर रहे हैं। नंबर चार, शेल्फ क्लाउड्स। जैसे हमने पिछले फैक्ट में देखा कि क्यूमुलस निम्बस क्लाउड काफी खतरनाक होते हैं, पर वो वातावरण में काफी ऊंचे हाइट पर ही बनते हैं। शेल्फ क्लाउड क्यूमुलस क्लाउड जैसे ही बड़े रहते हैं, लेकिन इनमें एक खतरनाक अंतर है। शेल्फ क्लाउड्स बहुत कम हाइट में बनते हैं। क्या आप इन बादलों को आपके सर के ऊपर इमेजिन कर सकते हो? इनकी कल्पना आपको डराने के लिए काफी है। शेल्फ क्लाउड तब बनते हैं जब थंडरस्टॉर्म के डाउन ड्राफ्ट के नीचे आकर फैलते हैं और अप ड्राफ्ट के साथ कंबाइन होते हैं, और जैसे ही मॉइस्चर कंडेंस हो जाती है ये शेल क्लाउड बनते हैं। भले इन बादलों का भयानक मंजर आपकी पैंट गीली कर देगा, पर इससे लोगों को कोई भी खतरा नहीं है। अगर आपको डर नहीं है तो आपको इनके बाद आने वाले थंडरस्टॉर्म या फिर हेलस्टॉर्म से डरना चाहिए, लेकिन अगर आपको इन्हें देखना ही है तो आप इन्हें दूर से देख सकते हैं, नहीं तो आप खुद को किसी तूफान के बीच में पाएंगे। नंबर तीन, Mammatus Clouds. भले इन बादलों का आकार गाय के उदर जैसा है, पर यह क्लाउड फॉर्मेशन काफी स्ट्रेंज और रेयर है, जो बहुत कम ही दुनिया के कुछ कोनों में दिखाई देता है। ये थैली जैसे दिखने वाले cloud formation generally cumulus nimbus cloud formation के ठीक नीचे बनते हैं, पर ये दूसरे क्लाउड फॉर्मेशन के नीचे भी बनते हैं जब तक उन बादलों में पानी या फिर बर्फ की मात्रा ज्यादा रहती है, ताकि बादल भारी बनकर थैली जैसा या फिर पाउच जैसा शेप ले सके। इस video में बताए जाने वाले बाकी क्लाउड फॉर्मेशन जैसे ये फॉर्मेशन तूफान का संकेत नहीं देते हैं, भले इनका शेप पानी के भरे हुए बलून जैसा दिखता क्यों ना हो, जो कभी भी फूट सकता है। बहुत बार इन बादलों के अंदर का बर्फ या फिर पानी बड़े जल्दी से इवेपोरेट हो जाता है, इसलिए बहुत बार ये मैमथस क्लाउड फॉर्मेशन शांति से गायब हो जाता है। मैमथस क्लाउड फॉर्मेशन काफी खतरनाक लगते हैं, पर अगर ये फॉर्मेशन आपको सूरज के रोशनी के साथ दिख जाता है तो आपके जिंदगी का ये यादगार समय जरूर होगा। नंबर टू, लेंटिकुलर क्लाउड्स। हम आपके सामने एक और क्लाउड फॉर्मेशन प्रेजेंट कर रहे हैं जो किसी यूएफओ की तरह दिख रहा है।
लेंटिकुलर क्लाउड फॉर्मेशन जनरली पहाड़ जैसे जगहों पर देखने को मिलते हैं। ये लेंटिकुलर क्लाउड तब बनते हैं जब पहाड़ों की वजह से एयर फ्लो डिस्टर्ब हो जाता है और नीचे बहने वाला हवा का टेम्परेचर बढ़ जाता है और गर्म हवा का टेम्परेचर कम होकर तस्करी के शेप जैसे बादल बन जाता है, जो यूएफओ के आकार से मेल खाते हैं। और कुछ केसेस में इस प्रोसेस में एक साथ कई लेंटिकुलर clouds भी बन जाते हैं, जिनका आकार एनविल क्लाउड फॉर्मेशन से काफी मेल खाता है। लेंटिकुलर क्लाउड फॉर्मेशन जमीन पर रहने वाले लोगों के लिए कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाता, पर एरोप्लेन पायलट्स के लिए ये काफी परेशानियां खड़ी कर देते हैं, क्योंकि एरोप्लेन में टर्बुलेंस की वजह से झटके लग सकते हैं। सो अगर आपको प्लेन के खिड़की से लेंटिकुलर क्लाउड दिखते हैं तो सीट बेल्ट पहन लीजिए, क्योंकि आपकी यात्रा झटके के साथ गुजरने वाली है। इससे पहले कि हम आपके सामने हमारे लिस्ट का सबसे अमेजिंग क्लाउड फॉर्मेशन पेश करें, आप कुछ क्लाउड फॉर्मेशन के बारे में जान लीजिए जो हमारे लिस्ट में शामिल नहीं हो पाए। स्क्रीमिंग फेस, इंसानी चेहरे जैसे बादलों को देखना अजीब लगता होगा, लेकिन स्क्रीमिंग फेस को देखना उससे भी डरावना है। इस क्लाउड फॉर्मेशन को न्यू ब्रुस्विन में स्थित ग्रैंड फॉल में देखा गया था। स्कल फेस, इमेजिन कीजिए कि किसी वोल्केनो से निकलने वाले धुएं से स्कल जैसा शेप बन गया है। सोचने में काफी डरावना लगता है ना। वेल, ऐसा ही मंजर लोगों को देखने को मिला था जब माउंट वसवियस के जंगल में आग लगी थी। जैसे ही ये फोटो इंटरनेट पर अपलोड हुआ था, इसने पूरे इंटरनेट में अपना नाम कर दिया था। वेल, ये किसी प्रकार का क्लाउड फॉर्मेशन नहीं है, ये एरोप्लेन से निकलता हुआ धुआं है। इस फोटो की तरफ देखने पर ये किसी एंजल की तरह दिख रहा है। एटलीस्ट ये एंजल के पंख तो लगते ही है। नंबर एक, मॉर्निंग ग्लोरी क्लाउड। अब तक हमने आपके सामने इंसान को पता रहने वाले सारे अमेजिंग क्लाउड फॉर्मेशन को पेश किया है, लेकिन अब तक बता हुए क्लाउड फॉर्मेशन इनके सामने कुछ भी नहीं है। ये क्लाउड फॉर्मेशन बहुत ही रेयर मेटोलॉजिकल फिनोमिनॉन है। ये मॉर्निंग ग्लोरी क्लाउड्स या फिर रोलिंग क्लाउड के नज़ारे देखने लायक रहते हैं। इन्हें रिपल्स इन द एटमॉस्फेयर मतलब वातावरण की तरंगे भी कहा जाता है, क्योंकि हमें एक साथ 100 मीटर से भी लंबे बादलों के रोल्स आसमान से गुजरते हुए देखते हैं। अगर आपको ये ज़मीन से ही इतने शानदार लग रहे हैं तो आपको कभी इन्हें आसमान में देखना चाहिए, क्योंकि अद्भुत दिखने वाला दृश्य आपकी आंखों में आंसू जरूर ला सकता है। यह morning glory cloud generally Australia के कारपेंटरिया के खाड़ी में देखने में आते हैं, लेकिन ऐसा सुनने में आया है कि यह बादल दुनिया के दूसरे कोने में भी देखने में आते हैं। इन मॉर्निंग ग्लोरी क्लाउड्स की रचना कारपेंटरिया के खाड़ी के अनोखे स्ट्रक्चर के वजह से संभव है, पर मेट्रोलॉजिस्ट की ये जान नहीं पाए हैं कि ये बादल दुनिया के दूसरे कोनों में कैसे बनते हैं। वेल, ज़्यादा टेक्निकल होने की ज़रूरत नहीं है, पर अगर आपको ये मॉर्निंग ग्लोरी क्लाउड देखते हैं तो फिर आप खुद को नसीबवान समझ लीजिए, क्योंकि प्रकृति ने आपको उसके सबसे रहस्यमयी रचना को देखने का मौका दिया है। हे दोस्त, अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखा है तो आप सच में इंटरेस्टिंग पर्सन हो, और आपके इंटरेस्ट को हमेशा जगाए रखने के लिए हम डेली एक फैक्ट का वीडियो डेली प्रोवाइड करते हैं। तो वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचने के लिए वो सब्सक्राइब बटन को जरूर क्लिक कीजिएगा और वो घंटी भी बजा दीजिए ताकि हमारे साथ आपकी भी मुराद पूरी हो जाए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। अब तक देखिए लेफ्ट या फिर राइट, और वीडियो कैसा लगा ये जरूर कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।